तो अब तो इतनी फैसिलिटीज़ हैं हमारे पास, इतने यंत्र हैं, सब कुछ है, पर आजकल के ज्योतिषी इसकी बात ही नहीं करते। कुंडली तक सीमित हो गया उनका फोकस, बस कुंडली देखो, उपाय बताओ। सबकी बात तो नहीं, पर अधिकतर ऐसा ही हो रहा है यहाँ पर।
बड़े दुर्भाग्य की बात है कि जहाँ भी ज्योतिष पढ़ाया जाता है वहाँ पर एस्ट्रोनॉमी का कोई विषय नहीं है।
जी हाँ। एस्ट्रोनॉमी सर है अगर विषय जो एक थोड़ा सा रखा हुआ है सिर्फ एक जानकारी के लिए, उसका ज्योतिष से क्या संबंध है, कैसे ज्योतिष उसके लिए मतलब काम करता है उसके ऊपर, उसका कहीं जिक्र नहीं है।
तो ये जब भी जब भी कोई सितारा, जैसे अभी चंद्रमा के ऊपर जो उन्होंने एक्सपेरिमेंट किया कि इस इस तरह का लॉकडाउन में असर हुआ तो वहाँ पर ये देखा जाता था वराहमिहिर के टाइम में कि जिसको हम धूमकेतु बोलते हैं कि ये धूमकेतु आने वाला है, अगर ये आएगा तो क्या होगा।
जी। जी हाँ।
और जब हम महाभारत युद्ध की बात करते हैं तो वहाँ पर रोहिणी का भेदन होता है, रोहिणी का भेदन होता है तो रोहिणी का भेदन में वहाँ पर राहु से जो रोहिणी का भेदन होता है तो युद्ध की शुरुआत होती है।
ये रोहिणी नक्षत्र की बात कर रहे हैं आप?
जी, रोहिणी नक्षत्र की बात कर रहा हूँ। तो रोहिणी नक्षत्र का जो भेदन होता है तो वो बोलते हैं, सहदेव ज्योतिष जानते थे उसमें, तो बोलते हैं कि ये जो समय है ये बहुत गलत समय है और इस समय होने वाला है।
अच्छा, जी जी। हम्म जी।
तो लोग आकाश को देखते थे, आकाश को समझते थे। और अगर हम ऋग्वेद पढ़ें तो ऋग्वेद में हमको पूरी ऋचाएँ मिलती हैं और उसमें पूरा हमको आकाश में कब कब क्या हुआ, कौन कौन सा ग्रह कहाँ कहाँ आता है।
जी। जी हाँ।
और आपको मालूम है कि अभी तो हम समझते हैं कि नॉर्थ पोल होता है, लेकिन साउथ पोल भी होता है।
हाँ जी। साउथ पोल भी होता है।
तो दोनों दोनों पोल कब कब दिखते हैं, इसके दिखने का क्या मतलब होता है, उसके दिखने का क्या मतलब होता है।
जी। हम्म हम्म। जी हाँ।
मैं अभी कहीं पढ़ पढ़ रहा था कि ये जो नॉर्थ पोल है, पृथ्वी पे नॉर्थ पोल है, वहाँ पर घड़ी का मतलब नहीं है कोई, क्योंकि वहाँ पर साल में एक दिन सूर्य निकलता है।
जी हाँ, जी जी। हम्म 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 हम्म।
एक कोई मेरा क्लाइंट था, बहुत पहले की बात है, तो वो मेरे को बताता था कि जी हम बिल्कुल नीचे बेसमेंट में रहते हैं और बेसमेंट में कभी-कभी छः महीने के बाद जब लाइट आना शुरू होती है तो एक रे आती है सूर्य की, एक किरण आती है, तो उस किरण को देखकर मैं उतना उत्साहित हो जाता हूँ कि मेरे को अलग मालूम पड़ता है।
जी हाँ। हम्म। जी जी जी।
तो वहाँ पर घड़ी का काम नहीं है।
जी
तो हमने इतना अध्ययन किया, इतना अध्ययन समझा लोगों ने, लेकिन अब बड़े दुर्भाग्य की बात है, हम आकाश को तो हम जानते ही नहीं, हम नक्षत्रों को हम जानते नहीं, नक्षत्रों को जानते नहीं, ना ही हमें कोई लेना देना।
हम्म। जानते ही नहीं, बिल्कुल नहीं, बिल्कुल ठीक बात है।
हाँ, हम ऐसा बोल सकते हैं कि शनि उसके नक्षत्र में घुस गया, चला गया, अब वो क्या कर देगा, इससे छप्पर फट जाएगा या आपका बुरा हाल हो जाएगा, लेकिन क्या होगा ये तो बताओ।
हम्म हम्म। हाँ, बस यही यही। हाँ। जी जी, क्या होगा? सर वही बात है, आजकल मैंने कई सिलेबस देखे हैं जहाँ ज्योतिष पढ़ाया जा रहा है। लिमिटेड वाइज बात फिर वहीं घूम कर सिर्फ फलित पर ही आ जाती है। इसका जो उद्गम है क्या है वहाँ किसी का जिक्र नहीं है। हाँ, मैंने आगरा में जब ज्योतिष में एमए किया था तो एक सूर्य सिद्धांत हमें सब्जेक्ट पढ़ाया गया था और पढ़ने में बहुत इंटरेस्टेड भी था, पर फिर वो वहाँ पर ख़त्म हो गया, एमए कोर्स ही ख़त्म हो गया। उसके बाद मैंने सूर्य सिद्धांत पढ़ा, मैं भी भूल गई सब कुछ, क्योंकि उसका यूज़ ही नहीं हुआ बाद में कभी। बात फिर से वहीं पर आ गई सिर्फ कि फलित पर।
सूर्य सिद्धांत की आप जो बात करती हैं तो सूर्य सिद्धांत में पूरा सब युगों की, युगों का युगों का लेना देना है उसमें, और उसमें वहाँ पर जो ब्रह्म भट्ट थे और आर्यभट्ट थे, तो उन्होंने बहुत पहले ये जान लिया था कि जो सूर्य जो है वो स्थिर है और पृथ्वी घूमती है।
उसमें मनवंतर और सब बताया गया था, सारे युगों का। जी। जी।
क्योंकि हम गुलाम रहे अंग्रेज़ों से, अंग्रेज़ बहुत शातिर कौम है, वो नहीं चाहती थी कि हम लोग अब इंटेलिजेंस कौम मानी जाए, क्योंकि वो हमको मदारी के हिसाब से गिनते थे।
हम्म। बिल्कुल।
तो उन्होंने हमको उस तरह का वैल्यूएशन नहीं दिया।
हम्म।
तो उन लोगों ने जो हमारा ग्रीनविच मीन टाइम जिसको हम गणना करते हैं, ये गणना हमारी यहाँ से काल भैरव से होती थी, यानी उज्जैन से होती थी।
उज्जैन से।
उज्जैन सेंटर हुआ करता था, तो उज्जैन सेंटर को वो ग्रीनविच मीन टाइम लंदन में ले गए।
जी।
तो ये सारी बातें हुई, इसकी वो उन्होंने सब किया।
हम्म हम्म।
हमने उसके बाद क्या किया, सत्तर अस्सी साल के बाद आज़ाद होने के बाद हमने कुछ नहीं किया।
जी। कुछ नहीं।
और ज्योतिष ने क्या किया, कुछ नहीं किया। हम सिर्फ ज्योतिष का जो घटिया रूप है वो दिखा रहे हैं, क्योंकि ज्योतिष से हमको ये मालूम होना चाहिए कि व्यक्तिगत क्या होगा वो तो बहुत बात की बात है, दुनिया का क्या होगा।
वो ही निकला सामने। हम्म। जी जी। बिल्कुल।
जब हमारा बीच में रशिया में गए थे और जगह गए थे, तो वो आपसे ये थोड़ी पूछते हैं कि साहब मेरी मेरी कुंडली में कब क्या होगा।
हम्म हम्म।
वो तो नहीं पूछ रहा, वो तो पूछ रहा है कि मेरे देश का क्या होगा, इस दुनिया का क्या होगा।
नहीं सर। हाँ।
तो ये भी तो एक ड्यूटी है ना ज्योतिषी की।